इस फीचर फोन में आपको 4G, WhatsApp, YouTube सब मिल जाएगा तो हमारे पास है Blackzone Mobile के तरफ से Wings 4G फोन ये एक ऐसा फोन है जिसमें लगभग सभी चीजे आपको मिलेंगी बॉक्स के लेफ्ट साइड में देखेंगे तो इसमें आपको WhatsApp, Facebook, Instagram, Google Maps और YouTube का आइकन मिलेगा यानि कि इसमें सभी चीजे रन करती है राइट साइड में Wings 4G मेंशन किया हुआ है वीडियो पॉस करके आप इसके स्पैक्स बढ़ सकते हैं तो चले बॉक्स को उपन कर लेते हैं बॉक्स उपन करके ही सबसे पहले आपको फोन दिखेगा फोन को करते हैं साइड इसके लाव आपको बॉक्स में मिल जाएगा एक 3000 mAh का बैटरी USB 2 Type-C केबल और एक 5 वोल्ट का ब्लैक जोन चार्जर इस फोन के अंदर आपको दो नैनो सिम का स्लोट मिल जाएगा जो कि 4G वोल्टी सिम सपोर्ट करता है और एक Micro HD का स्लोट मिल जाएगा फोन के राइट साइड में आपको डेडिकेटेड टॉर्च बटन मिलेगा जो कि बीना फोन आउन किये भी वर्क करता है लेफ्ट साइड में कोई भी बटन नहीं है फ्रंट में आपको बड़े-बड़े कीस मिल जाएगे और डेडिकेटेड बटन मिलेगा WhatsApp, Facebook और YouTube के लिए टॉप में आपको बड़े से दो टॉच लाइट मिल जाएगे नीचे टाइप-C केबल चारजिंग के लिए 3.5 mm जैक और माइक्रोफोन मिल जाएगा इसके बैक साइड में ब्लैक जोन की ब्रैंडिंग की हुई है 4G मेंशन किया हुआ है और यहाँ पे ट्रिपल कैमरा सेट अप मिलेगा लेकिन इसमें से सिर्फ एक ही कैमरा वर्क करता है बाकी दो डमी कैमरा है और यहाँ पे आपको एक बड़ा सा box speaker मिल जाएगा इस फोन में आपको 2.8 inches की touch display मिल जाएगी डिस्पले के उपर आपको ear piece और एक front camera भी मिलेगा इस फोन में 1 GHz का octa-core processor है 2 GB की RAM है 16 GB का storage है और यह Android version 11 पे बेज़द है अब क्योंकि यह phone Android पे बेज़द है तो आपको इसमें कुछ Android वाले features भी मिल जाएगे जैसे कि आप slide down करके quick setting access कर सकते हैं आपको extra apps डाउनलोड करने के लिए यहाँ पे Google Play Store भी मिल जाएगा फोन का menu आप देख सकते हैं कुछ ऐसा दिखेगा और इसमें जो भी apps है वो system apps है और वो uninstall नहीं होंगे Instagram को छोड़के menu में और apps एड़ करने के लिए आपको all apps में जाना है और यहाँ पे आप plus sign दबा के कोई भी apps को home screen पे एड़ कर सकते हैं तो जब आप system apps में जाएंगे तो आपको uninstall का option नहीं देखेगा यहाँ पे वही Instagram में आपको uninstall का option दिख जाएगा अगर आप internet storage देखेंगे तो 5.41 GB औरेड़ी यूज हो चुका है 16 GB में वैसे इसमें backlit keypad दिया हुआ है लेकिन इसे आप settings में जाके बंद भी कर सकते हैं यहाँ पे आप font size भी बढ़ा सकते हैं वैसे फोट जी वोल्टी होने के काराएंड इसमें आप geo sim भी यूज कर पाएंगे यह phone touch and type दोनों तरीके से काम करता है और जब इसमें आप call करेंगे तो इसमें आपको loud speaker का option मिल जाएगा साथ ही इसमें आप manually call recording भी कर सकते हैं जैसे ही आप अपने Gmail से इसमें लॉग इन करेंगे आपके सारे contacts इस phone में sync हो जाएंगे मीडिया के तरफ आए तो इसमें आपको एक camera मिलेगा जिसका quality decent है और आप इस phone में front camera भी use कर सकते हैं box speaker होने के काने इसका music काफी loud है लेकिन इसको बजाने के बाद मैं volume की miss कर रहा था इसमें आपको wireless FM radio भी मिल जाएगा apps की तरफ आएं तो इसमें आपको WhatsApp मिल जाएगा test screen होने के काने आप इसमें typing easily कर पाएंगे लेकिन इसका keyboard थोड़ा छोटा है तो आपको इसमें दिक्कत हो सकती है इसके YouTube में आप shots अच्छे से play कर सकते हैं और इसमें YouTube वीडियो भी अच्छे से चल जाएगा इसमें UPI payment app तो नहीं है लेकिन आप play store से जाके Google Pay या phone पे app इंस्टॉल कर सकते हैं कनेक्टिविटी के तरफ आएं तो इसमें आपको Wi-Fi मिल जाएगा डेटा शेयर करने के लिए Wi-Fi hotspot और Bluetooth टेथरिंग भी मिलेगा इसके अलावा आपको इसमें Bluetooth भी मिलेगा जिसे कि आप अपने TWS भी कनेट कर सकते हैं तो दोस्तो ये तो था इस phone का unboxing और quick review वीडियो आपके मन में जो भी doubts से आप मुझे comment में पूछ सकते हैं और मैं इसका फिर एक detailed वीडियो भी लेके आऊँगा वीडियो अगर पसंद आया तो इसे like करे और चैनल को subscribe करे धन्यवाद